नगर निगम के मुद्दे को लेकर गामवासियों का संगर्ष काफिस में से चल रहा है क्योंकि नगर निगम में सोलन शेहर के साथ लगती आठ पंचायतों को शामिल किया जा रहा था जिसके चलते सभी गामवासि मिलकर संगर्ष कर रहे थे इस संगर्श मिती के अध्यक्ष बाश्पा नेता कांती सोरूफ सर्मा थे जिनके अध्यक्षता में बाश्पा नेता और गामबासी उपयुक्त तोलन को ग्यापन सौप ने पहुँचे पीछे से गामबासी ने परदेश सरकार के किलाप नारे लगा दिये जिसकी वज़ा से बाश्पा नेताओं पर अनुशाशनात्मक कारिवाई का धंडा चला संगर्श स्मिती के अध्यक्ष कांती शर्मा ने सफाई दी कि कॉंग्रिस और माकप्पा नेता संगर्श के नाम पर राजनिती कर रहे हैं उन्होंने ही शड़ंतर के तहट इस संगर्श को राजनिती रंग दिया इसलिए बैश्प्पा नेता ने संगर्श श्मिती को बंग किया उसके तुरंत बाद ही पर्दे के पीछे माकपा सेंटर कमीटी के सदस्या टिकेंदर पंबर सामने आगे और सोलन में प्रसबारता का आयूचन कर नगर निगम का भिरोद किया आपको बता दें कि टिकेंदर पंबर खुद शिमला नगर कमीटी के नगर निगम के डिप्टी मेर रह चुके हैं माकपपा सेन्टल कमीटी के सदस्या टिकेंदर पंवर ने नगर निगम में 16 की 8 पंचायतों को शामिल करने का भिरूत किया और कहा कि अगर इन पंचायतों को निगम में शामिल किया जाएगा तो गाम बासियों को अपने अधिकारों से बंचित होना पड़ेगा उन्हें किसानों से जुड़ी किसी भी तरह की योजनाई नहीं मिलेंगी उन पर अनावर्शक टेक्स का दवाब पड़ेगा उन्होंने कहा कि सरकार के पास विकास को लेकर कोई मास्टर प्लान नहीं है गाम नगर निगम की शर्तों को पूरा नहीं कर रहे है उनके साथ सरकार जवर दस्ती कर रही है विकास के नाम पर गामों को बीनास के रास्ते पर देकेल रही है इसलिए माकपा किसान संगर शमिती को अपना समर्थन देती है लेकिन नगर निगम का फैसला जो सरकार का है सबसे पहले तो वो यहां की काउंसल से रिजोलिशन होना चाहिए था और दूसरी बात यह है कि अगर वो शहर के अंदर नगर निगम बनाए तो मुझे नहीं लगता कि उस पर दाता समस्थ्या होगी लेकिन किसी विजन के साथ होना चाहिए कि का आगे भीस साल के लिए क्या वीजन है शेहर के लिए या जिसको के सकते है कि क्या developed plan होगा विकास की योजना क्या होगी जिसको master plan भी कहते हैं तो वो तो कहीं कुछ नजर नहीं आ रही है और दूसरी बात है कि गाओं को मर्ज करना और आठ पंचायतों को मर्ज करना और यह तो बेसिकली जो अबनाइजेशन की पॉलिसी है जिसमें तीन महत्तपुन विंदू है पहला यह है कि 75 परसंट जो पूरुश अबादी है उसकी नौन एक्टिविटी में होने चाहिए जबकि इन पंचायतों में बहुत सारे लोग प्रिशी करते हैं जादा लोग प्रिशी करते हैं और आपका 5000 घर मतलब साथ में पॉपलेशन होने चाहिए और तीसरा है 400 लोग पर स्क्वेर किलोमेटर होने चाहिए तीनों में थोड़ा यह भी आगा करना चाहूँगा कि यह समझ लेना कि नगर परिशत से नगर निगम बनने से अपने आप इस नाट पैनिस्या फर ओल इस मतलब यह कि एक दम से वो होने से सब कुछ हल हो जाएगा यह सही नहीं है इन फैक नगर परिशत के अंदर अपने रिसोर् बहुत उमीद है कि इसमें डेफिनेटली आपका इनी वाट से हो सकता है और लास्ट में मुझे थोड़ा ऐसा लग रहा है कि जो गर्मेंट के आजमाली स्थिती है वो इतनी खराब है सालरी देने के लिए पैसे नहीं है और इसलिए वो जो यह नगर निकाएं है इन पे बो बहुत सारी जगा पर मतलब जो सर्विसस प्रवाइड करने की काम है मतलब नगर निकम की या नगर परिशद की उसके लिए जैसे शिमला आप देख लीजे पांच-पांच हजार छेशे हजार कुड़े के बिला रहे हैं जब कि ती मीना आपका लॉक डॉन था तो यह मतलब यह मॉडल तो टिकाओ नहीं हो सकता और इसलिए लोग सचे हैं जो लड़ रहे हैं वो जानते हैं कि वो विकास ने उनके विनाश की त्यारी है और जो अलड़ी वहां पर विकासकारी काम है मन्रेगा है यह जो सबसे बड़ी बात है उनका जो चरांध है जिसको हम शामलात भूमी खतम हो जाएगी एक ही उसमें और यह शामलात भूमी तो अंग्रेजों के समाने से वहां वाजिवल अरज में उनके राइट्स हैं फॉरस्टेंदर राइट्स हैं